मंदिरों में दो तरह का शिवलिंग का निर्मान होता है, ठीक है? एक विश्णु शिवलिंग, एक शक्ती पारवती शिवलिंग दो तरह का शिवलिंग मंदिरों में होता है, दो तरह का शिवलिंग मंदिरों में होता है, समझ लेना बहुत अच्छी तरह से एक shivling बो होता है जो जमीन पर डायरेक्ट जलाधारी रहती है shivling रहता है ऐसी जलाधारी पूरी की पूरी और shivling जमीन पर रखा रहता है बूमी पर रखा रहता है डायरेक्ट जमीन पर आप जल ले जाकर चड़ाए निकल गया रस्ते से एक शिवलिंग जो जमीन पर डायरेक्ट शंकर भगवान की जलाधारी और शिवलिंग रखा रहता है वो शक्ती शिवलिंग कर लाता है पारवती का हस्त कमल उस शिवलिंग के सम्मुक में और दूसरा शिवलिंग एक डमरू जैसा होता है अब हम उसको कैसे बन डमरू शिवलिंग होता है आईसा उसका इस्टेंड होता है नीचे शिवलिंग रखने की जगा होती फिर ऐसा होता है फिर उसके उपर इस तरह शिवलिंग रखा होता तेक दर्शन करें आप दोगों ने अब फिर इसके उपर शंकर भगवान का शिवलिंग रखा हुँटा ठीक है इस तरह का जो शिवलिंग होता एक डारेक्ट नीचे रखा हुआ शिवलिंग और एक भगवान जो नीचे डमरू जैसे याकर की होती है इस पे जो डमरू जैसा जो भाग बना होता है ये भगवान विश्नु का हस्त कमल है और उपर का जो भाग है वो भगवान ब्रमा का हस्त कमल है इसको विश्नु शिवलिंग करते है इसको हरिश्वर महादेव भी कहा जाए कौईसा महादेव पत है हरी सरविश्वर महादे हरी सरविश्वर महादे भी करते हैं हरी सरविश्वर भी करते हैं तो डमरू जैसा जो शिवलिंग का निर्मान हुआ है मंदिर में अगर शिवलिंग उंचया है शिवलिंग थोड़ी सी हाइट पर है उंचाई पर है और डमरू जैसा भाग फिर उसके उपर जलाधारी जलाधारी के बाद शिवलिंग निर्मान किया गया है तो वो विश्णू शिवलिंग के लाएगा वो हरी शुर शिवलिंग के लाएगा वो हरी बंश शिवलिंग के लाएगा अर जो डारेक सीधे जो रखा हुआ बारा जो तिलिंग के अगर आप दर्शन करेंगे तो कहीं पर भी आपको विश्णु शिवलिंग नहीं मिलेगा केवल एक नागिश्वर को छोड़कर पड़कर जमके बोलिए केवल एक नागिश्वर नागिश्वर को छोड़कर बाकी के जितने बारा जो तिलिंग में शिवलिंग के दर्शन करोगे सब शक्ती शिवलिंग मिलेंगे साब जमीन पर आप जितने भी देखेंगे काशी का देखेंगे महंकाल इश्वर देखेंगे तो डारेक्ट जमीन पर जलाधारी बनी है, महंकल बाबा की, डारेक्ट जमीन पर बनी है, कोई हुचाई नहीं है, डारेक्ट जमीन पर, प्रिश्व लिंग, ओमकारिश्वर देख लीजिए, ममलेश्वर देख लीजिए, आप चाहें तो विश्वनात देख लीजिए, डारे जमीन पर दाइवेक तो जितने भी शिविलिंग हैं सारे की सारे शक्ती शिविलिंग जो डमरू के बाग पर रखा हुआ है वो हरीश्वर शिविलिंग विष्णू के हस्त कमल पर जो रखा है तो शास्तर कहता है आप शक्ती शिविलिंग का जब जब अभिशेक करें बहुत ध्यान रखना अपनी जिन्दगी में इस प्रसंग को, इस प्रसंग को श्रावन के महीने में बहुत ध्यान रखना, आपके आसपास में भी मंदिर हो तो उस पर ध्यान रखना, जो शक्ती शिवलिंग हो उस पर जब भी भी जल चड़ाना, तो बेट कर चड़ाना, बेट कर च चड़ादो पर जल बेट कर चड़ाई को पले शिवलिंग उपर पूरा तरह से हात भी मुच्ड》 जैसे सोम नाकी सुमनाजी defines가 कितना महांकले शुरकाश्य लिंकितना न बड़ा तो उसको तो बेटına कर नहीं करा तो बहुत कर न हुँ चायो पर अगर भूमी टाच है शिवलिंग अगर भूमी टचे शक्ती शिवलिंग है तो भले आधा शिवलिंग नाए आधे पर पानी जाए पर बेट कर ही स्नान कराया जाता है और महराज यदी हरिश्वर शिवलिंग है और ठात भगवान विश्णू के हस्त कमल पर और ब्रम्मा के हस्त कमल पर यदि शिवलिंग है तो वो शिवलिंग का जब भी भी इस्तनान कराएंगे, अविशेद कराएंगे, पूजन कराएंगे, तो खड़े हो कर ही करना है, और खड़े होने कभी तरीका होता है, दोनों चरण बरावर में रखकर कभी भी शंकर भगवा के शिवलिंग का इस्तनान नहीं कराया जाएंगे, दोनों चरण बरावर रखकर अगर हरीश्वर शिवलिंग है, किसी मंदिर में शंकर को जल चड़ाने के लिए आप गए हो, और शंकर को जल चड़ा रहे हो, तो हरीश्वर अगर शिवलिंग है, तो दोनों पाउँ आते हुए अपने घर में प्रवेश करा लच्मी भागती हुए अगर जो पुष्टी मारग से जुड़े होंगे जो भगवान ठाकुर जी की सेवा करते हैं पुष्टी मारग से जुड़े हों श्रीमत वल्लभाचार जी से वल्लभकुल वालकों से जिनका ब्रम्म संबंध हु तो दोनों पाउं श्रीजी बाबा के झारश करेंगे पत्रानी यमना जी का जब दर्शन करेंगे तो यमना हमेशा एक पाउं यमना जी का आगे मिलता है क्यों जो वष्ट नो ठाकुर का दर्शन करेंगे श्रीमत विल्ल बहाचार जी के अंसार भगवत चर्चा करें उसके यहां यमना भक्ती निरंतर प्रवेश करती जाए इसलिए भागता हुआ चरह लोड़ लोड़ तो शंकर भगवान का अगर हरिश्वर शिवलिंग है कहीं शिवलिंग डमर्वाकरती पर अगर उंचाई पर है हरिश्वर है तो फिर जल खड़े होकर चर्ण आगे पीछ बहुत ध्यान देना मारा के हरिश्वर शिवलिंग का करने की है कि महाराज बहुत सुंदर बात कहिए है बहुत ध्यान से सुनारे शिवलिंग के ऊपर जो जल और हटी है üçश्व शिवलिंग के ऊपर जो जला धार हटी है वीड़े वत पांच मिनिट दस मिनिट आदा घंटा रबकर चोबिस घंटे के लिए हटा सकते हो शक्ति शिविलिंग के उपर ज़िलाधारी लगती है वो 15-20 में रखकर अदर घंटा रखकर भटा सकते है पर हरिश्वर शिविलिंग के उपर भगवान विष्णू के हस्त तमल पर जो शिविलिंग का अजिरमान आपको भी बन्न किया अगर वो शिवलिंग है, तो उस पर जलाधारी अगर लगी है, तो कम से कम पाँच घंका, आट घंका तो जलाधारी को रखना पड़ेगा ही। हापना करना है, किस भाव का होना चाहिए, चंकर के मंदिर में चंकर जी विराजे हैं, तो गनेजी कार्तिके और पार्वती की मुद्रा कैसी होना चाहिए, गनेजी कौन सी सून का होना चाहिए, जब संकर के मंदिर में हम अराधना कर रहे हैं, तो गनेजी की सून की सोर होना पार्वती की मुध्रा कौनसी होना चाहिए चडानद कार्थी के की दृष्टी कहाँ होना चाहिए ये संकर जी की प्राण। परतिष्ठा में देखा जाता है तेवल मूरती वाले ने बजार में मूरती बना कर बेज भी और तुम गए हमें संकर जी का परिवार दे दो हमारे मंदिरे जोटा था में वाँ प्रतिष्ठा करना है तुम बजार में गए और संकर जी का परिवार ले करा है संकर जी लिया है कार्थी के लिया है पारवती लिया है गणे जी लिया है यहां तक शुमाहा पुरान की कथा कहती है कि तुमारे घर की मूर्थी जितनी पुरानी होती है उतना सुक देती है आपको पहले भी कथा में कहां दिया और मूरत पुरानी होगी चले पुरानी है चड़े हुए जल को जब आप खोड़ा सा लेकर आते हो आपको बताया कि खाली लोटा नहीं लाना चाहिए खाली कलश शंकर जी के मंदिर से बापिस नहीं लाना, शंकर बगवान को जल चड़ाया, चड़ाने के बाद थोड़ा सा जल हाथ में या कटोरी में या कलश में झेल लिया, भले दो बून लाओ, पर अपने घर पर लेकर आँ, उस दो बून जल का भी इस फर्ष, कलश के अंदर हाथ की पिन उंगलियां लगाकर अगर प्रिशूल पर टच करकर मात्र आपने उस कलश के अंदर लगा दिया और वो जल भी आपने अपने घर पर छोड़ दिया, चीट दिया, या उसका आच्चमन मात्र हो गया, तो व्यक्ती का यश बढ़ना अपने आप प्रारम हो जाता है, उस यश बसक्ता है, शियू लिंग पर जल चढ़ाने का निएम जाने और झाल झाल